Hello everyone, welcome back. आप सब लोगों की ज्वाइनिंग हो रही है और हो रही कुछ लोगों की हो चुकी है और इसके साथ ही में WINTER BREAK स्टार्ट होने वाला है। सब लोग अपने घर जाने की तैयारी में हैं और ख़ुशी की बात है कि आपको इतनी जल्दी अपने घर जाने के लिए मिल जा रहा है, क्योंकि छुट्टियाँ अगर मिल रही हैं तो उनको ज़रूर से एंजॉय कीजिए, क्योंकि नौकरी लगने के बाद अपने घर जाना अपने आप में एक बहुत सुकून का टाइम होता है। अच्छा लगता है अपने लोगों के साथ मिल कर के। तो बिल्कुल जाइए, एक दिन भी मिस मत कीजिए। इस तरीके से अरेंज कीजिए कि आप वहाँ टाइम से पहुँचें और वापस अपनी ड्यूटी को टाइम से ही आप आकर के ज्वाइन कर लें। तो चलिए आज बात करते हैं कुछ कि छुट्टियों की, कि केंद्रीय विद्यालय में हमको कौन-कौन सी छुट्टियाँ मिलती हैं जो एज ए टीचर हम अवेल कर सकते हैं और जो हमें खुश रहने में मज़ा मदद करती हैं, हमारी ज़िंदगी को खुशनुमा बनाती हैं। तो सबसे पहले तो आपको जानकर ये खुशी होगी कि आपको 8 CL मिलती हैं पूरे पूरा through out the year, means जनवरी से लेके दिसंबर तक के लिए आपके पास सिर्फ 8 CL होती हैं। उनको आपको कैसे अरेंज करना है ये आपको मैनेज करना आना पड़ चाहिए, क्योंकि बिना मतलब के छुट्टी मत लीजिएगा, लोगे ही नहीं, जब आपके पास इतनी कम होंगी तो आप ले ही नहीं पाएंगे। ठीक है, तो उनको अरेंज कर लीजिए उस हिसाब से। और छुट्टी जब लीजिए तो, तो आप Saturday, Saturday, second Saturday, Sunday के साथ में लीजिए, किसी गज़टेड हॉलीडे के साथ लीजिए, सो that आपके पास एक एट ए स्ट्रेच कुछ छुट्टियां मिल जाएं और आप आराम से रह सकें। ये तभी पॉसिबल है जब आप अपने स्कूल के, अपने घर के आसपास कहीं आपकी पोस्टिंग हो, और अगर आप कहीं दूर हैं तो इन छुट्टियों को आप सिर्फ वहाँ घूमने के लिए यूज़ कीजिए, क्योंकि उसके अलावा उसका कोई मतलब नहीं है। एक दो छुट्टी को बचा के रखिए जो लास्ट के एंड तक आपके साथ रहे। बाय द वे कभी आप प्रॉब्लम में आए, कभी आप बीमार पड़ जाएं तो आप उसको ले सकें। ठीक है, ये तो आप बहुत अच्छे से कर लेंगे। इसके बाद आती है बारी हमारी ब्रेक्स की। तो एक होता है हमारा AUTUMN BREAK, एक होता है WINTER BREAK और एक होता है SUMMER BREAK, है ना। जो हमारे वेकेशंस हैं, जिनको हम लोग बोलते हैं छुट्टियां हैं, वो एक्चुअली ब्रेक्स कहलाते हैं। तो AUTUMN BREAK हमारा दशहरे के आसपास होता है और वो 10 डेज़ का होता है और 20 डेज़ का आपका WINTER BREAK होगा। लेकिन किसी किसी स्टेशंस पर, जो हार्ड स्टेशंस हैं, हिल स्टेशंस हैं, जहाँ बहुत ठंड पड़ती है, वहाँ ये 1 मंथ की भी होती है। लाइक मेरा स्टेशन जो है वो इतना ठंडा है, माइनस नाइनटीन डिग्री यहाँ का टेम्परेचर है आज, तो हम लोगों को 1 मंथ की WINTER BREAK मिलती है और 1 मंथ की हमारी SUMMER BREAK होती है। उसके बाद, उसके अलावा हमारे पास कोई और टाइप का ब्रेक हमें नहीं मिलता है, ना तो 10 डेज़ का, ना किसी भी और तरीके का। तो आपको भी इसी तरह से मिलेगी। और 40 डेज़ की आपका समर हॉलीडेज़ होंगे, जो आपको आ, अभी जो आपकी लिस्ट आई है उसमें आपको पता चल गया हो कि आप जिस रीजन में हैं वहाँ कौन से, किस कब कौन सी डेट से आपकी स्टार्ट होने वाली है। ठीक है, नहीं आई है तो आपको मिल जाएगी। जनवरी में जब आप आएंगे स्कूल में तो आपको ये सब क्लियर हो जाएगा बहुत आराम से। और इतने सारे ग्रुप्स हैं कि उसमें आपको डेट वेट सब पता चल जाएंगी।
देन एक आता है हमारे आ, हाँ उसके साथ हमारे गजटेड हॉलीडेज़ होते हैं जिनकी लिस्ट गवर्नमेंट देती है, सेंट्रल गवर्नमेंट, वो मिलते हैं। साथ में तीन हॉलीडेज़ ऐसे होते हैं जो प्रिंसिपल कोटे के होते हैं, वो अपने आप अरेंज करते हैं। आपका एनुअल डे फ़ंक्शन हो उसके नेक्स्ट डे दिया जा सकता है, आपके यहाँ स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेशन हो उसके साथ दिया जाता है और इस तरीके से प्रिंसिपल उसको अरेंज करते हैं। एक और रहता है जो आ, किसी भी परिस्थिति में प्रिंसिपल उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, वो उनका अपना जो डिक्शन है वो कब उसको देते हैं। लेकिन हाँ, ये सब भी पहले से अरेंज, पहले से सेट कर दिया जाता है कि ये कब हम देने वाले हैं, ठीक है। इसके नेक्स्ट छुट्टियाँ जो आती हैं वो दो तरह दो छुट्टियाँ हैं, एक CCL है, दूसरी भी CCL है, लेकिन पहली CCL जो है वो है वो सबके लिए अवेलेबल होती है, उसको कहते हैं हम कंपनसेटरी casual leave. तो कंपनसेटरी casual leave का मतलब ही है कि आपको कंपनसेशन मिल रहा है जब आप कभी किसी सैटरडे, संडे या अदर हॉलीडेज़ में स्कूल के काम से कहीं बाहर जाते हैं या स्कूल में भी काम करते हैं तब भी आपको ये मिल सकती है। और इसके लिए होता है कि अगर आप किसी छुट्टी में काम करें तो मोर देन फोर आवर्स आपकी छुट्टी वो सॉरी काम होना चाहिए, उससे कम होगा तो आपको हाफ CCL मिलेगी। तो चार घंटे से ज़्यादा वाली पर फुल CCL मिलती है। कब आपको अवेल करनी है इसको उसी मंथ में अवेल करना होता है एज़ पर द रूल्स. लेकिन अगर प्रिंसिपल चाहें तो आपको ये छुट्टी नेक्स्ट मंथ में और नेक्स्ट और उस सेशन में कभी भी दे सकते हैं। उसके लिए वो क्रेडिट कर दी जाती है आपके अकाउंट में, if possible, it depends from principal to principal, लेकिन not in a written form कि आप इसको ये नहीं कहेंगे कि नहीं ये लिखा हुआ है, बताया गया था हमें यूट्यूब में तो ये हमें चाहिए, ऐसा नहीं है। वैसे अवेल करनी होती है उसी मंथ में। तो ये आपकी CCL होगी जो सब किसी को मिल सकती है जो किसी भी छुट्टी में काम करते हैं। नेक्स्ट CCL जो है वो है child care leave. तो child care leave जो है आपको तभी मिलेगी जब आप फीमेल हैं और या आप सिंगल मेल पेरेंट हैं। अब जब आपके पास में इशू है, बच्चा है छोटा, तो आपके लिए वो मिलेगी। और उसकी एज रहती है कि जब से उसका जन्म होता है तब से 18 इयर्स तक के बच्चे को तक रहेगा, जिस दिन तक उसकी डेट ऑफ बर्थ 18 इयर्स की होने वाली है उस दिन तक आप उसकी child care leave को अवेल कर सकते हैं। और इसके लिए आपको करना क्या होता है, इसको इसके लिए आपको प्रिंसिपल को परमिशन देनी, प्रायर इन्फॉर्मेशन देनी होती है। लेकिन कभी-कभी ऐसी भी परिस्थितियाँ होती हैं कि जब हम उनको पहले से नहीं बता सकते हैं तो आप उनको मेल और ईमेल कर सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं, आप अपनी एप्लीकेशन रिटर्न में किसी के थ्रू पहुंचा सकते हैं। लेकिन जब भी ये मिलेगी आपको बच्चे के ही रीज़न पर मिलेगी कि या तो उसको कोई प्रॉब्लम है, मेडिकल प्रॉब्लम है या कोई और बात है, आप उसकी केयर के लिए इस leave को ले सकते हैं। कितने दिन की ले सकते हैं यहाँ बात आती है, तो आप इसको पूरा दो साल का एक बार में ले सकते हैं और आप चाहे तो इसको ब्रेक करके ले सकते हैं, एक दिन की भी ले सकते हैं, सात दिन की भी ले सकते हैं, दस दिन की भी ले सकते हैं, दो महीने की भी ले सकते हैं, डिपेंड्स ऑन योर रिक्वायरमेंट. ठीक है, आने के बाद आपको कहीं-कहीं ये देखने को मिलता है कि आपसे अगर आपने मेडिकल ग्राउंड पे मांगा है तो मेडिकल बच्चे का आपको देना पड़ता है कि ये मेरा बच्चा अब स्वस्थ हो गया तो मैं आकर के इसको ज्वाइन कर रही हूँ।
तो ऐसा भी कहीं कहीं देखा गया है कि ये मांगा जाता है। नेक्स्ट है कि आप नेक्स्ट जो मैं छुट्टी की बात कर रही हूँ that is E L. तो ई एल जो, हाँ सॉरी, और एक बात इसमें बता देते हैं child care leave में कि ये दो बच्चों के लिए दो साल की होती है, तो इसका मतलब ये नहीं कि एक बच्चे की दो साल दूसरे बच्चे की दो साल तो चार साल नहीं, चाहे आपका एक बच्चा हो चाहे दो बच्चे हों, आपको दो ही साल की मिलेगी और थर्ड इशू के लिए कोई भी CCL नहीं मिलती है। आप इसको ले सकते हैं जब भी आपकी ज़रूरत हो। जब आप इसको लेंगे तो आपको फुल, अगर आप एक मंथ से ज़्यादा की लेते हैं तो आपको उस महीने का टीए नहीं मिलता है। अगर आप इसको दो साल तक का लेंगे तो आपको एचआर और टीए दोनों ही नहीं मिलेगा। इसके साथ में फिफ्टी परसेंट आपकी सैलरी कर दी जाती है, फिफ्टी परसेंट पे मिलता है। फर्स्ट ईयर में आपको फुल पे मिलेगी, लेकिन जैसे ही आपके तीन सौ पैंसठ दिन पूरे हो गए और नेक्स्ट ईयर की जब आप CCL लेंगे तो आपको इसकी सैलरी उसमें फिफ्टी परसेंट कर दी जाती है। ठीक है, ये भी ध्यान रखने वाली बात है। नेक्स्ट टाइप ऑफ leave है EL। EL मतलब earned leave. Earned अर्न मतलब जिसको हम बेच सकते हैं। ये दस आपको पर ईयर मिलेंगी और आपको आपकी सर्विस फाइल में इसको क्रेडिट कर दिया जाएगा। ये आप 300 तक क्रेडिट करवा सकते हैं, 300 तक, और उससे ज़्यादा अगर होंगी तो वो आपकी लैप्स कर जाएंगी। वैसे ये बहुत मुश्किल होता है कि 300 तक हो पाए, क्योंकि हर इंसान को ज़रूरत पड़ती है तो अपनी EL लेकर के काम चलाता है, क्योंकि हमारी CL बहुत कम होती हैं। ठीक है, और इसके साथ में और एक टाइप की leave जिसके लिए आप सोचते होंगे मिलेगी, वो भी नहीं होती है, बताऊंगी अब इसके बाद आपको वो कौन सी leave है। तो 300 से ज़्यादा आप इसको क्रेडिट नहीं करा सकते हैं। रिटायरमेंट के टाइम आपकी जो सैलरी होगी उतना इससे मल्टीप्लाई करके आपको इसको आपको कैश कर दिया जाएगा। ठीक है, एंड कैश करा सकते हैं, कहने का मतलब ये है बेच सकते हैं सिंपल सी लैंग्वेज में। तो और EL के आगे और पीछे यानी कि प्रीफिक्स और सफिक्स में अगर कोई हॉलीडे है तो उसको काउंट नहीं करते हैं, लेकिन अगर उसके बीच में कितने भी गस्टेड हॉलीडे आएंगे वो भी आपके EL में कन्वर्ट हो जाएंगे। इसलिए इस तरीके से छुट्टियां ली जाएं प्लान करके कि आपको वहाँ कम से कम लॉस हो। पर जब ज़रूरत पड़ती है तो फिर आदमी लॉस नहीं देखता है, फिर इंसान अपनी ज़िंदगी को बचाता है, तो वो भी टाइम टू टाइम मैटर करता है ये। ठीक है, और दस आपके इसमें रहेंगी जो आपको क्रेडिट कर दी जाएंगी। हर छः महीने पे पाँच छुट्टियाँ मिलती हैं, पाँच EL हैं, लेकिन वो साल में एक बार ही क्रेडिट कर दी जाती हैं। Then next आती है EOL। EOL जो होता है वो है आपका extra ordinary leave. Extra ordinary leave है, जैसा उसका नाम ही सजेस्ट कर रहा है, तो वो आपको सबसे पहले तो विदाउट पे मिलती है। दूसरा वो मेडिकल ग्राउंड पे लेनी चाहिए, बिना मेडिकल ग्राउंड के अगर आप लेंगे तो आपको बहुत नुकसान होगा आगे चल कर के।
तीसरी बात जो ध्यान रखने वाली है कि हमेशा मेडिकल अपना ही दें, अपने किसी भी रिलेटिव, माँ, बहन, पिताजी का बिल्कुल ना दें कि हमें उनके लिए ज़रूरत थी तो हमने ई ले ली। जब भी लें ई अपने बारे में लें, ले करके, और आने के बाद मेडिकल और के साथ में अपना फिटनेस सर्टिफिकेट ज़रूर लेकर के आएँ और तभी आपकी ज्वाइनिंग होगी। इसमें एक ध्यान रखने वाली बात ये होती है कि अगर आपकी ई ओ एल नाइन्टी डेज़ तक की है तो आपको सेम स्कूल में ज्वाइनिंग मिल जाएगी, लेकिन 90 डेज़ से एक भी दिन आगे हो जाएगा तो आपकी पोस्ट को वेकेंट माना जाता है और आपकी जगह किसी और को पोस्टिंग कर सकते हैं। और तब आपकी ज्वाइनिंग सिर्फ डीसी, जो आपके रीजन के डीसी होंगे, डेप्यूटी कमिश्नर, वही कर सकते हैं। तो इन दिन इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे। और एक लास्ट leave जो सब लोग सोच रहे होंगे कि हमको मिलती होगी, क्योंकि अदर डिपार्टमेंट्स में मिलती है लेकिन यहाँ नहीं मिलती है, that is medical leave. Medical ground पर यहाँ कोई leave नहीं मिलती है। आ, चाहे आप स्कूल में आपके साथ कोई हादसा हो जाए, आपका पैर टूट जाए, आपका हाथ टूट जाए, आपको कोई प्रॉब्लम हो जाए, अगर आप बीमार होते हैं स्कूल में भी रह कर के भी, स्कूल की वजह से भी, तब भी आपको leave अपनी ही लेनी होती है। ऐसी कोई leave नहीं है नाम की केंद्रीय विद्यालय संगठन में जिसको आप मेडिकल कह सकें, क्योंकि हमें तो पिछले 22 साल में इस तरह की एक भी दिन की leave नहीं मिली। और ऐसा नहीं कि किसी को इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये होना चाहिए, बट ये कहीं है नहीं, ठीक है। तो इतनी तरीके की LEAVES आपको संगठन में मिलती हैं और इसके अलावा आपको कुछ और नहीं मिलने वाला है। नेक्स्ट जो मेरा वीडियो है वो आपको बताएगा कि आपको और क्या-क्या केंद्रीय विद्यालय से मिलता है। मैं नेक्स्ट कल आपके लिए बनाऊंगी, तब तक के लिए आप इसको देखिए, सुनिए और अपनी घर जाने की प्लानिंग कीजिए और घर से आने की भी प्लानिंग कर लीजिए, ठीक है। इस किसी चक्कर में मत रहिएगा कि अगर ट्रेन लेट हो जाती है तो वहाँ की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बहुत ही रेयर कंडीशंस में प्रिंसिपल्स इसको मानते हैं, अदरवाइज़ लिख लिख के आप देते रहेंगे और उसके बाद सॉर्ट आउट होना बहुत मुश्किल हो जाता है। लिखते पढ़ते रहिए और कहीं-कहीं तो बहुत इजीली लोग मान जाते हैं, कहीं-कहीं बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं। तो प्लीज़ टेक केयर, आपकी नई-नई जॉब है, ज़्यादा प्रॉब्लम में पड़ने की बजाय सिंपल रहिए, मस्त रहिए और अपने आप को खुश रखिए। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि ऐसे अपडेट्स मैं आपको फिर देती रहूँगी। तब तक के लिए गुड बाय, सी यू.